Recipe with Anukriti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हैप्पी हैप्पी बिस्किट से बहुत ही क्रीमी चॉकलेटी आइसक्रीम बनाएँगे और इसे बनाने के लिए हमें केवल तीन चीज़ों की ज़रूरत है। तो चलिए आइसक्रीम बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पे पाँच वाला छः हैप्पी हैप्पी बिस्किट लिए हैं। अब हम लेंगे जार और सभी बिस्किट को तोड़कर जार में डालेंगे। हमें इसे पीस कर फाइन पाउडर बना लेना है। हैप्पी हैप्पी बिस्किट का टेस्ट चॉकलेटी होता है, जिसके कारण हमारी आइसक्रीम एकदम चॉकलेटी बनेगी। अब हम इसे मिक्सर में पीस लेते हैं। देखिए, हम इसे मिक्सर में पीस कर पाउडर बना लिए हैं। इस तरह से। अब हम इसमें छः बड़ा चम्मच पिसा हुआ चीनी डालेंगे। चीनी को हम मिक्सर में पीस लिए हैं। चीनी को आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। ये हम एक कप फुल क्रीम मिल्क लिए हैं। मिल्क बिल्कुल ठंडा है। अब हम इसे फिर से मिक्सर में पीस कर स्मूथ कर लेंगे। देखिए, हम इसे मिक्सर में पीस कर स्मूथ पेस्ट बना लिए हैं। अब हम यहाँ पे चार पैकेट जेम्स लिए हैं। जेम्स को हम क्रश कर लेंगे। हमें हल्का हल्का क्रश करना है। देखिए, हम जेम्स को क्रश करके प्लेट में निकाल लिए हैं। अब हम जेम्स को इसमें डाल देंगे। इसे चम्मच से मिक्स कर देते हैं अच्छे से। ये हम टिफ़िन बॉक्स लिए हैं। आप यहाँ पे कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले सकते हैं। इसके अंदर हम फॉइल पेपर लगा देंगे। फॉइल पेपर लगाने से हमारी आइसक्रीम इजली बाहर निकल जाएगी। अब हम इसमें फिल कर देते हैं। हम ऊपर से जेम से गार्निश कर देंगे। इसके लीड को लगा देते हैं। अब हम इसे सेट होने के लिए पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। देखिए, पाँच से छः घंटे हो गए हैं। हम इसे फ्रिज से निकाल लिए हैं। ये अच्छे से सेट हो गया है। वाह, देखिए, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं।
एल्युमिनियम फॉइल को हटा देते हैं। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। देखिए, ये सीधा हो गया है। अब मैं इसे कट करूँगी। देखिए, हमारा क्रीमी चॉकलेटी आइसक्रीम बनके रेडी है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप इसे घर पे बना के ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।